नवस्कार किसान भाईयो रियल किसान चनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है तो किसान भाईयो आज इस टोपिक पर हम बात करने वाले हैं वो टोपिक यह है कि हमें टमाटर में क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए और टमाटर में अगर आप अच्छे से ख शुरू करते हैं अगर कोई किसान भाई चैनल पर नया आया हुआ तो चैनल को सब्सक्राब कर ले बैल आकन की निशान को प्रेस करके दबा दे ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को समय पर मिल सके और दूसरे लोगों को भी शेयर कर दे ताकि यह जा अब मैं इसमें आपको बताता हूं कि सबसे पहले हमें करना क्या चाहिए अगर हमें टमाटर में आपको अच्छी पैदावार लेनी है और इसका रजल्ट जीता जाकता मेरे खेत में है कि मैंने अभी तक इसमें कोई स्प्रे नहीं दिया है और कोई इसमें हमने डोज नहीं डाली है जो मैंने दिया था रोपाई के समय ही दिया था और उससे हमने ये फरक दिखा है कि अगर आप रोपाई के समय इसमें अच्छा खासा खुराग दे देते हैं तो पौदा स्वस्त बिना रोक के अच्छा चलेगा इस प्लांट को लगभग मैंने ये लगाया था तो ये दिवाली के लगभग नवंबर ये लगभग 20 नवंबर की रोपाई है अब आप इसी ते अंदाला लगा लिजिए कि 20 नवंबर को ये लगाया गया था तो दिसंबर जनवरी और फरवरी ये निकल गई है आज जो वीडियो हम सूट कर रहे हैं वो लगभग 10 मार्च को स जा गया हो और वो पौधा एकदम स्वस्त और हेल्दी खड़ा हो अच्छी फ्रूटिंग फ्लॉबरिंग के साथ ऐसा नहीं हुआ होगा लेकिन इसमें हो रहा है उसका कारड़ क्या है उसका कारड़ ये है कि हमने जब इसमें दो तीन जुताई सुरू में लगवाई अच् उसकी जो है सिचाई करदो खेत की खाली खेत की सिचाई करने के बाद जतना भी खरपतवार उसमें उगाएगा अच्छी तरीके से फिर उसके बाद आप ग्लाइफोसरेट जो एकत्तर आती है उसका आप स्प्रे मार दीजिए तो ये समूल लांस हो जाता है खरपतवार का फिर जो उगेगी बहुत छुटपट उकती है जादा नहीं उकती है बाद में आपको हर्भी साइड नहीं देना चाहिए क्योंकि आपके शुरूट के अंदर उसका रशायनिक तत्त मौजूद हो जाता है तो वो नुक्षान दायक है तो इसलिए बाद में नहीं करें पहले फिर्ट होनी ही चाहिए हमने भी कोशिस की है यह लगबग तीन साड़े तीन फिर्ट करने की लेकिन हमारे हाँ बैड में कर नहीं है हाथों से बनवाई तो कोई छोटी कोई बड़ी हो गई है यह हमारा पहला एक्सपीरिंस था मल्चिंग में लगाने का और कुछ खुले मे बाकी तो मैं पहले से ही खेती कर रहा हूं इसकी लेकिन अब की मैंने कुछ डिफ्रेंट तरीके से किया है तो आप उसको अच्छे से जुताई करा लें जुताई कराने के बाद मूल बात यहां पर आती है कि जब आप रोपाई करने जाएंगे तो रोपाई से लगबग एक एक हपते पहले आप जब टमाटर की रोपाई करेंगे तो आप दो फिट पे डेड़ फिट की जो भी आप उचिस समझे उस दूरी से लगा दें वैसे सर्दियों में अगर लगाना है तो दो फीट की और नहीं तो डेड़ फीट लेकिन मैंने दो दो फीट पे ही लगाया है क्योंकि 42-66 हमारी वैराइटी थी तो एनस की 42-66 जो है बहुत जादा फैलती है बड़ा पौधा होता है और लंबा जाता है तो यह फैला भी बहुत है तो हमने दो फिट पे लगाया था हम उसको एक हपते पहले आप उसमें गड़े कर लें गड़े करने के बाद आप उसमे मिले तो यह गलती बिल्कुल नहीं कर देना कच्चा पका गोबर्द नहीं चलेगा अगर वह आपने डाला है तो आपके पौधे में गलन की समस्या आएगी आएगी बिल्ट लग जाएगी उसको कोई रोकने वाला पैदा दुन्या में माई का लाल नहीं हुआ है मैं इस्प में आप जो है एक एकड के लिए कम से कम दो बोरी डीएपी ले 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 और उसी में आपको मिक्स कर लेना उस कंपोष्ट खाद के अंदर उसी में आपको ट्राइकोटर्मा मिक्स कर लेना है अगर आप और कोई भंगी साइड यूज करते तो वह कर लेना है नहीं सबसे मिलाके और एक हपते पहले हमें गड़ों में भर देना चाहिए गड़ों में भरके थोड़ी सी उपर से मिट्टी डाल दें हलकी सी और एक हपते बाद जब हम पौधा नरसरी से निकालेंगे तो नरसरी की हमें दो-तिन दिन पहले ही सिचाई थोड़ी सी हलकी सी कर देने चाहि है मुलाइम होने के बाद तब हम दो तीन दिन बाद जब उसको उखाड़ेंगे तो एक दम से उसकी साबुत पूरी जड़ निकलाईगी क्योंकि नीचे से मिल्टी मुलाइम हो गई है लेकिन जातर करते क्या है लोग सुखाने के बाद उसको उखाड़ते हैं तो उसकी सभी कर लें जड़ों को दुबा दे आदे घंटे के लिए उसके बाद निकाल कर आप उसमें रोपाई करने से पहले आप सचाहीं कर दें सचाहींकि जब सचाहीं वो आप जरुवत के हिसाब से देंगे न कि पहले से ही दे देंगे आपको पहले ये देखना है हमारा पौधा किस कंडिशन में चल गा है वैसे तो इसमें कोई रोग आता नहीं है अगर आप इसमें ट्राइकोडर्मा बगारा का फंगी साट का यूज कर लेंगे अधर कंपनियों का तो मुझे पता नहीं क्या रजल्ट देता क्या रहिता है लेकिन मैंने इसमें देखा है कि ट्राइकोडर्मा बहुत अच्छा रजल्ट देता है और अम्रतम भी देता है बजार के क्या प्रोड़क्ट्ट में ज्यादा जन नहीं जाना चाहूँगा वह उपर की स्प्रेय है वह आपकी बहुत सारी बचने वाली है हर हपते आपको टंकी नहीं पड़ेगी अभी तक हमारे टमाटर में फ्रूट के अंदर कोई भी रोग नहीं आया है और अच्छा एकदम साइज बना हुआ है यह मैंने अभी तोड़े हैं अपने ही खेसे यह देख हो चुका है क्योंकि पहले मैंने लगाया नहीं था तो मैं यह सोच रहा था कि साइज ही तरह होगा लेकिन यह एकदम देसी सेगमेंट में है और एकदम यह घजब का फूरूट अच्छी सी खटास है अच्छा साइज है और एकदम बस इसमें एक ही दिक्कत आती है कि इसका पौधा जो है बहुत हाड होता है अगर इसको ज्यादा से आप छोड़ोगे छेड़ोगे उठाओगे इसकी टहनिया तूटने लगते हैं तो वह चीज का आपको भी ध्यान रखना है लेकिन इसमें फ्लॉबरिंग फ्रूटिंग में कोई दिक्कत नहीं अगर आप इने यह है और क्या रजल्ट आने वाला है जैसे आप अभी देख रहे होंगी आप देखो इसमें आपको पीला पीला पूरा खेट नजर आ रहा है इसका मतलब जबर जबर जब्रॉबरिंग है और जबर फ्रूटिंग भी है अभी मैं इसको दो तीन दिन बाद अगर सूट करने